हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success की में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे political science जी के ऊपर, जिसमें हम लोग मोस्ट इम्पोर्टेंट question को देखेंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और आपके एग्जाम में आने की संभावना है। ये वीडियो ba 4th semester के स्टूडेंट के लिए है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, कॉपी में नोट डाउन कीजिए और ये सब प्रश्नों को ज़रूर पढ़िएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और ये सब जो प्रश्न है अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले प्रश्न के साथ वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ये political science 4th semester के स्टूडेंट के लिए है, जीई का पेपर। पहला आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा, भारत के राजनीतिक दलों के विकास की विवेचना करें। तो दोस्तों, यहाँ पर भारत के जो जितने भी राजनीतिक दल है, जैसे बीजेपी, कांग्रेस और भी त-, कई प्रकार के जो दल है, उनके विकास के ऊपर आपको चर्चा करना है, ठीक है। ये टॉपिक आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इससे आपका एग्जाम में जरूर सवाल बनेगा। दोस्तों, अक्सर पॉलिटिकल के एग्जाम में, ठीक है ना, उसको सेम टू सेम question नहीं आएगा, उसको थोड़ा सा टर्म चेंज करके आता है, लेकिन आप लोग अगर पढ़ लेते हैं तो वही लिखिए आंसर, वही होता है आंसर, ठीक है। नेक्स्ट आपका प्रश्न बनेगा, भारतीय दल व्यवस्था की विशेषताओं का व्याख्या करें। तो भारतीय में वही दल व्यवस्था मतलब सेम टू सेम रिलेट करता है, बस आपको जितने भी पार्टी है उनके ऊपर थोड़ा बहुत पढ़ लेना है। और आपके एमसीक्यू के एग्जाम में, ठीक है, आपका जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा ना, उसी में जो 10 को ऑब्जेक्टिव आएगा उसमें हो सकता है कि बीजेपी की स्थापना कब हुई है वो भी पूछ सकता है। तो ये सब आप एक बार पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के मत व्यवहार को प्रभा-, प्रभावित करने वाली उत्तरदायी तत्वों की व्याख्या करें। तो दोस्तों, ये जो भारत में मत व्यवहार जो हम लोग करते हैं यानी वोट करते हैं, तो वो वोट को किन किन पदार्थों से मतलब क्या बोले प्रभावित कर सकता है, ठीक है। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये सब आपको पढ़ लेना है। दोस्तों, नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट रहेगा ये चार प्रश्न। पहला है, भारतीय राजनीति में जातिवाद की भूमिका का परीक्षण करें। भारतीय राजनीति में दल बदल से आप क्या समझते हैं। दोस्तों, ये दूसरा प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पर मेरा थोड़ा एडिटिंग में गलती हो गया था, ठीक है। ये दूसरा प्रश्न है। पहला प्रश्न जो है वो है, भारतीय राजनीति में जातिवाद की क्या भूमिका है। अक्सर, अक्सर जो हम लोग देखते हैं कि जो पार्टी होता है वो वही कैंडिडेट खड़ा करता है जो वो क्या बोले, फॉर एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूँ, कोई एक्स जाति है तो लोग क्या टारगेट करता है, एक्स जाति के ऊपर टारगेट करते हैं। तो क्या है, ये एक जातिवाद है, ठीक है। तो ये जातिवाद क्यों है और भारतीय राजनीति में इसका क्या भूमिका है, उसके ऊपर आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय राजनीति में दल बदल से आप क्या समझते हैं। तो होता है ना, कोई कोई नेता दल बदलू जैसा होता है ना, पहले वो एक्स, वो एक्स पार्टी में था, अब वो वाई पार्टी में आ गया, तो ये क्यों ऐसा होता है, दल बदल से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका धर्म और राजनीति पर एक लेख लिखें। तो धर्म और राजनीति पर एक लेख लिखे, धर्म को राजनीति से रिलेट करके लिखना है। धर्म में राजनीति का कितना भूमिका है, बा राजनीति में धर्म का कितना भूमिका है, उसके ऊपर लेख लिखे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भारत में पंथ निरपेक्षता क्यों है। तो भारत में पंथ निरपेक्षता क्यों है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा, ठीक है। तो इसमें पढ़ लीजिएगा, ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन के लिए पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है भारत शासन अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषताएं। दोस्तों ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपके लॉन्ग प्रश्न में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप सभी के लिए कुछ बताना चाहता हूँ। जैसे कि आप लोग सभी देखते हैं और आप लोग सभी कमेंट भी करते हैं कि सर हमको इकोनॉमिक्स का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताइए, हिंदी के हिंदी का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताइए। दोस्तों मैं दिल से कहना चाहता हूँ, मेरा जो ऑनर्स है वो हिस्ट्री है और मेरा जो लगाव है वो भी हिस्ट्री के ऊपर है। और मैं जो क्वेश्चन बताता हूँ वो मेरे अनुभव के आधार पे बताता हूँ, क्योंकि मैंने हिस्ट्री को बहुत अच्छी तरह से पढ़ा है, इसलिए बता पाता हूँ, पढ़ा हूँ इसलिए, ठीक है। और मेरा जो प्रश्न होता है आप लोग खुद देखते हैं कि वो एग्ज़ाम में आता भी है। दोस्तों मैं अगर कभी भी इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा और वो अगर नहीं आया तो आप ही लोग फिर आके हमको कमेंट बॉक्स में गाली देंगे। तो प्लीज़ मेरे से जितना होता है मैं खुद वीडियो प्रोवाइड कर देता हूँ। आप लोग ऐसे ऐसे कमेंट करते हैं, मेरे को ठीक नहीं लगता है। अब फिर जैसे हम लोग देखते हैं कि हिंदी ऑनर्स का सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए, तो भाई हम हिंदी ऑनर्स के हैं तब ना बताएंगे, हम खुद हिंदी ऑनर्स के नहीं हैं। फिर आपको कुछ भी क्वेश्चन बता देंगे तो आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा, फिर आप लोग खुद फंस जाएंगे। आप लोग खुद समझने का कोशिश कीजिए, ठीक है। सिलेबस बताने का बात अलग है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने का बात अलग है, ठीक है।